नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant ने पाकुड़वासियों को दी 153 करोड़ से अधिक की सौगात। Jharkhand के Cm Hemant सोरेन ने आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तीसरे चरण में शनिवार को पाकुड़वासियों को 153 करोड़ 81 लाख रुपए की 118 योजनाओं का तोहफा दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि देश के कई राज्य Jharkhand के इस मॉडल को अपनाकर गरीबों और जरूरतमंदों को सरकारी योजनाओं का लाभ दे रहे हैं। आदिवासी, दलित, पिछड़े, अल्पसंख्यक, किसान, मजदूर, विद्यार्थी, युवा, महिला, बुजुर्ग, हर किसी के लिए सरकार की योजनाएं हैं। राज्य के लिए यह अभियान गेम चेंजर साबित हो रहा है। कार्यक्रम में विभिन्न योजनाओं के लाभुकों को 126 करोड़ 94 लाख 50 हजार रुपए की परिसंपत्ति वितरित की गई। उन्होंने 66 करोड़ 76 लाख 20 हजार रुपए की लागत से निर्मित 21 योजनाओं का उद्घाटन भी किया है। वहीं 97 योजनाओं की आधारशिला रखी गई। इन योजनाओं पर 87 करोड़ 4 लाख 80 हजार रुपये खर्च होंगे। मौके पर ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता, सांसद विजय हंसदा, विधायक स्टीफन मरांडी, दिनेश विलियम मरांडी, वहीं जिला परिषद अध्यक्षता जूली भी उपस्थित थी। Jharkhand के सभी मजदूर सुरक्षित, उत्तराखंड में परिजनों को सुविधाएं दे रही Hemant सरकार। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में सिलकियारा और डंडल गांव के बीच निर्माणाधीन टनल में फंसे Jharkhand के श्रमिकों का हाल जानने गए उनके परिजनों को हर सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही है। आपको बता दें कि टनल में फंसे श्रमिकों का हाल जानने उनके परिजन उत्तराखंड पहुंचे हैं। इसकी जानकारी जब मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की हुई तो उन्हें हर सुविधा उपलब्ध कराने का निर्देश अधिकारियों को दिया है। टनल में फंसे Jharkhand के सभी 15 श्रमिक सुरक्षित हैं। Ranchi, गिरिडीह, खूंटी और पश्चिमी सिंहभूम के श्रमिकों के परिजनों से इन जिलों के उपायुक्तों की बातचीत हो रही है। वहीं उत्तराखंड के उत्तरकाशी में सिलकियारा और डंडल गांव के बीच निर्माणाधीन टनल में Jharkhand के 15 श्रमिक फंसे हुए हैं। इनमें से गिरिडीह के 2, खूंटी के 3, Ranchi के 3 एवं पश्चिमी सिंहभूम के 7 श्रमिक की पुष्टि हुई है। Jharkhand के Cm Hemant ने आपकी योजना आपकी सरकार को बताया गेम चेंजर। Jharkhand के Cm Hemant सोरेन आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम के तीसरा चरण में शनिवार को पाकुड़ में थे। इस दौरान आयोजित कार्यक्रम में उन्होंने पाकुड़वासियों को 153 करोड़ 81 लाख रुपए की 118 योजनाओं का तोहफा दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि देश के कई राज्य Jharkhand के इस मॉडल को अपनाकर गरीबों और जरूरतमंदों को सरकारी योजनाओं का लाभ दे रहे हैं। आदिवासी, दलित, पिछड़े, अल्पसंख्यक, किसान, मजदूर, विद्यार्थी, युवा, महिला, बुजुर्ग, हर किसी के लिए सरकार की योजनाएं हैं। राज्य के लिए यह अभियान गेम चेंजर साबित हो रहा है। कार्यक्रम में विभिन्न योजनाओं के लाभुकों को 126 करोड़ 94 लाख 50 हजार रुपए की परिसंपत्ति वितरित की गई है।
बागेश्वर धाम वाले धीरेन्द्र शास्त्री के पलामू आगमन का आदेश रद्द। हनुमंत कथावाचक पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के पलामू में आगमन मामले में डीसी शशि रंजन ने सदर अनुमंडल पदाधिकारी के आदेश को रद्द कर दिया है। आयोजकों को आपदा एवं मौसम विभाग से अनापत्ति प्रमाण पत्र लेने को कहा गया। इसके साथ ही नदी किनारे आयोजन को लेकर एसडीओ को 3 सदस्यीय टीम गठित करने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि पलामू में 10 से लेकर 12 दिसंबर तक पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के आगमन को लेकर पहले एसडीओ द्वारा अनुमति दी गई थी। वहीं डीसी शशि रंजन ने कहा है कि जिस जगह पर आयोजन किया जा रहा है वहां नदी तट होने से इकोसिस्टम प्रभावित होने व नदी के कोर कमांडर एरिया के इकोलॉजिकल अस्थिर होने की आशंका है। इस मामले में जिला वन प्रमंडल पदाधिकारी से अनापत्ति प्रमाण पत्र लेना आवश्यक है। Jharkhand की 2.5 लाख रसोइया का महाजुटान 3 दिसंबर को मोराबादी में। Jharkhand के विभिन्न विद्यालयों में बच्चों के लिए मध्याह्न भोजन बनाने वाले लाखों रसोइया और संयोजिका एक बार फिर से अपने विभिन्न मांगों को लेकर मुखर हैं। वो सभी एक बार फिर से सरकार के समक्ष एकजुट हो रही हैं। राज्य में काम करने वाले करीब 2,47,000 रसोइया कर्मचारी आगामी 3 दिसंबर को Ranchi के मोराबादी मैदान में एकजुट होंगे। बता दें, 3 दिसंबर को होने वाले कार्यक्रम को लेकर Jharkhand प्रदेश विद्यालय रसोईया संयोजिका संघ के प्रदेश अध्यक्ष अजीत प्रजापति ने जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि इस कार्यक्रम के माध्यम से मुख्यमंत्री के सामने वे मांग रखेंगे कि अब स्कूलों में खाना बनाने वाले रसोईया को न्यूनतम वेतन दिया जाए, जबकि वर्तमान में रसोईया को मात्र 66 रुपया 66 पैसे प्रतिदिन वेतन के हिसाब से भुगतान किया जा रहा है, जबकि संयोजिका और अध्यक्ष को बिना वेतन का ही काम करना पड़ रहा है। Jharkhand राज्य कर्मचारी महासंघ का छठा राज्य सम्मेलन। Jharkhand राज्य कर्मचारी महासंघ का छठा राज्य सम्मेलन शनिवार को पुलिस लाइन में शुरू हुआ। इसका उद्घाटन Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने किया है। इस मौके पर उन्होंने उनकी समस्याओं और मांगों को वाजिब बताते हुए इसे पूरा होने का आश्वासन दिया। स्पीकर ने कहा है कि राज्य सरकार आपके सम्मेलन में पारित प्रस्तावों को पूरा करने का प्रयास करेगी। मुख्यमंत्री ने पुरानी पेंशन योजना लागू की, जिससे भविष्य में सेवानिवृत्त कर्मचारी किसी परिवार पर आश्रित नहीं होगा। सम्मेलन में जो प्रस्ताव आएगा वह सरकार के पास जाएगा। विद्यार्थियों के लिए गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना। वैसे गरीब विद्यार्थी जो पैसे की कमी के कारण 10वीं और 12वीं की पढ़ाई करने व 10वीं उत्तीर्ण डिप्लोमा छात्र आर्थिक कारणों से उच्च शिक्षा प्राप्त करने से वंचित रह जाते हैं, वैसे विद्यार्थियों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए राज्य सरकार ने गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना लागू करने का निर्णय लिया है। योजना के अंतर्गत इच्छुक और अर्हता प्राप्त छात्र छात्राओं को बैंकों से जोड़कर उच्च शिक्षा के लिए रियायती दर पर ऋण उपलब्ध कराई जाएगी। जिला सूचना एवं जनसंपर्क विभाग द्वारा यह जानकारी देते हुए बताया गया है कि आवेदक को 4% वार्षिक साधारण ब्याज दर पर 15 लाख तक का आसान ऋण ले सकते हैं।
Jharkhand के कई हिस्सों में बदल रहा मौसम। राज्य के कई हिस्सों में मौसम के बदलने से तापमान में गिरावट आई है। Ranchi मौसम विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने शनिवार को बताया है कि 29 नवंबर से राज्य में ठंड बढ़ने की संभावना है। वहीं 28 नवंबर तक राज्य के कुछ हिस्सों में बादल छाए रह सकते हैं। 26 नवंबर को आंशिक बादल छाए रहेंगे, जबकि 27 और 28 नवंबर को बादल गहरा सकता है। वहीं 29 नवंबर से राज्य में बादल का असर नहीं देखा जाएगा, लेकिन तापमान में ठंड की वृद्धि होगी। लोगों को ठंड का एहसास होने लगेगा। Ranchi के थानेदार पर युवती ने लगाया यौन शोषण का आरोप, एसएसपी ने दिया जांच का आदेश। हटिया लटमा की रहने वाली युवती ने शहर के एक थानेदार पर यौन शोषण का आरोप लगाया है। मामले को लेकर युवती ने Ranchi के एसएसपी चंदन सिन्हा के सामने इंसाफ को लेकर गुहार लगाई है। मामले को गंभीरता से लेते हुए एसएसपी ने हटिया डीएसपी राजा मित्रा को जांच की जिम्मेदारी सौंपी है। एसएसपी के आदेश पर डीएसपी ने जांच शुरू कर दी है। वहीं थानेदार ने डीएसपी को युवती से बातचीत का वायरल रिकॉर्ड भी उपलब्ध कराया है, जिसकी जांच की जा रही है। गौरतलब हो कि थानेदार हटिया डीएसपी के इलाके के हैं। Jharkhand प्रतिदिन 72 लाख लीटर दूध का उत्पादन कर रहा। Jharkhand दूध के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने की राह पर है। राज्य में लगातार दूध का उत्पादन बढ़ता जा रहा है। वर्तमान में प्रतिदिन 72 लाख लीटर दूध का उत्पादन हो रहा है। बता दें, पिछले साल दूध का उत्पादन 65 लाख लीटर प्रतिदिन का था। सरकार के प्रोत्साहन राशि और Jharkhand मिल्क फेडरेशन के सहयोग से दूध के उत्पादन में बढ़ोतरी हो रही है। वर्तमान में Ranchi में सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन होता है। Ranchi में लगभग 6.5 लाख प्रति लीटर दूध का उत्पादन हो रहा है। Jharkhand मिल्क फेडरेशन की जानकारी के अनुसार पूरे Jharkhand में प्रतिदिन 2.5 लाख लीटर दूध का एकत्रित किया जाता है। प्रोसेसिंग के बाद 1.5 लाख लीटर पैकेज के जरिए बाजार में बेचा जाता है। उसके बाद दूध से कुछ उत्पादन भी बनाए जाते हैं। पुलिस की सख्ती से घट गई सड़क हादसों की संख्या। पुलिस की सख्ती से राज्य में सड़क हादसों में कमी आई है। 8 जिले ऐसे हैं जहां मोटर वाहन अधिनियम के तहत पुलिस की सख्ती व लोगों में जागरूकता की बदौलत सड़क दुर्घटना में कमी आई है। इन जिलों में चतरा, पाकुड़, गोड्डा, चाईबासा, बोकारो, खूंटी, कोडरमा व पलामू जिले शामिल हैं। ये जानकारी Jharkhand पुलिस के एडीजी अभियान संजय आनंदराव लाटकर की अध्यक्षता में शुक्रवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी जिलों के साथ बैठक में सामने आई है। बैठक में सड़क सुरक्षा कोषांग Jharkhand के नोडल अधिकारी डीआईजी सुनील भास्कर, पलामू प्रक्षेत्र के आईजी, सभी रेंज डीआईजी, सभी एसएसपी, एसपी, सभी जिलों के डीएसपी यातायात मुख्यालय शामिल हुए थे।
शिबू सोरेन के परिवार जैसा नहीं बनना, बाबूलाल मरांडी। शनिवार को साहेबगंज के बरहेट प्रखंड स्थित भोगनाडीह गांव में भाजपा द्वारा आयोजित आदिवासी अधिकार यात्रा के दौरान भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने पत्रकारों से बातचीत की। इस दौरान उन्होंने हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर निशाना साधा। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि आदिवासियों को अधिकार मिले, यहाँ के लोगों को हक दिलाना है, इसके लिए लड़ाई लड़नी होगी। सिर्फ शिबू सोरेन के परिवार ही संथाल नहीं है। Jharkhand आंदोलन को शिबू सोरेन के द्वारा कई बार बेचने का कार्य किया गया है। वहीं इस मौके पर बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि सिद्धू कान्हू चांद और भैरव की पवित्र आंदोलन की धरती रही है और आदिवासी अधिकार यात्रा के जरिए आदिवासियों को अधिकार मिले, इसके लिए आज यहां से यात्रा शुरू की गई। यहां के लोगों को हक दिलाना है, इसके लिए लड़ाई लड़नी होगी। Jharkhand आंदोलनकारी 16 और 17 दिसंबर को राज्य में करेंगे आर्थिक नाकेबंदी। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा ने 16 और 17 दिसंबर को आर्थिक नाकेबंदी की घोषणा की है। इस दौरान पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमाएं पूरी तरह से सील की जाएगी। उक्त निर्णय विदेशी महतो की अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई बैठक में लिया गया। संचालन पुष्कर महतो ने किया है। बताया गया है कि स्थापना दिवस पर Jharkhand आंदोलनकारियों की उपेक्षा के विरोध में समता जजमेंट के आधार पर 26% रॉयल्टी, एक बेहतर समृद्धशाली Jharkhand राज्य बनाने, मरांग गोम के जयपाल सिंह मुंडा की जयंती 3 जनवरी को Jharkhand आंदोलनकारी दिवस मनाए जाने, रोजी रोजगार नियोजन में Jharkhand आंदोलनकारी को अधिकार देने समेत अन्य मांगों को लेकर यह आर्थिक नाकेबंदी बुलाई गई है। पारा शिक्षक आंदोलन तेज करेंगे। Jharkhand में टेट पास सहायक अध्यापक पिछले 95 दिनों से एक मांग वेतनमान के नारे के साथ राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इन 95 दिनों में कई बार सहायक अध्यापकों ने सत्ताधारी दलों के विधायकों और मंत्रियों के आवास का घेराव और झामुमो, कांग्रेस और राजद के प्रदेश कार्यालय का घेराव भी किया है, लेकिन टेट पास सहायक अध्यापकों को सिर्फ आश्वासन की घुट्टी पिलाई गई। इस बीच इन आंदोलनरत शिक्षकों ने राज्य स्थापना दिवस पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम के दौरान भी शांति बनाए रखी, लेकिन अब टेट पास अध्यापकों का सब्र जवाब दे रहा है। अब आंदोलनरत सहायक अध्यापकों ने हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली सरकार गठन की चौथी वर्षगांठ पर जोरदार आंदोलन करने की योजना बनाई है। भाकपा माओवादी का सब जोनल कमांडर बबन भोक्ता गिरफ्तार। भाकपा माओवादी संगठन के सक्रिय सब जोनल कमांडर बबन भोक्ता उर्फ बबन जी को चातरा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। माओवादियों ने पुलिस बल को क्षति पहुंचाने के उद्देश्य से आईडी लगाया था। साथ ही पलामू के छतरपुर में चल रहे सड़क निर्माण में लगे हाईवा, ग्राइंडर, मिक्सर और ट्रैक्टर में आगजनी भी की थी। सब जोनल कमांडर बबन भोक्ता गिरफ्तारी की जानकारी देते हुए पुलिस ने बताया कि 24 नवंबर को उन्हें सूचना मिली थी कि प्रतिबंधित भाकपा माओवादी संगठन के सक्रिय सब जोनल कमांडर बबन भोक्ता उर्फ बबन जी संगठन के विस्तार करने और किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए अपने घर नौकाडीह पतरापुर के तरफ आया हुआ है। इसी सूचना के आलोक में चातरा एसडीपीओ के नेतृत्व में एक विशेष छापेमारी टीम का गठन किया गया। धन्यवाद। यदि आप सरकारी योजनाओं के बारे में जानकारी पाना चाहते हैं तो Jharkhandi News का Facebook Page को फॉलो करना ना भूलें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक करना भी ना भूलें। धन्यवाद।